मैं आज भी देखता हूँ काफ़ी लोग अपने iPhone को यूज़ करने में बहुत सारी गलतियाँ करते हैं और एक नहीं, दो नहीं, बल्कि पंद्रह गलतियाँ करते हैं। तो आइए इस वीडियो में वो सारी गलतियाँ बताऊंगा जो आपको नहीं करनी चाहिए एंड कैसे अपने iPhone को एक्यूरेटली यूज़ करना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं Amit, welcome back to ologyntech in Hindi. It's time for technology. सबसे पहली गलती जो लोग करते हैं, that is find my iPhone को ऑन नहीं करते, as well as find my iPhone के साथ कुछ और भी सेटिंग्स है जो आपको ऑन कर लेनी चाहिए। एंड उसके लिए हम आएंगे सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आपका जहाँ पे नाम लिखा हो वहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा फाइंड माई का, वहाँ पे आपको क्लिक कर लेना फाइंड my iPhone पे। एंड यहाँ आके आपको फाइंड my iPhone तो ऑन करना ही करना है, प्लस आपको फाइंड माई नेटवर्क भी ऑन कर लेना है एंड सेंड लास्ट लोकेशन भी कर लेना है ऑन। तो फाइंड माई नेटवर्क आपको तब काम आएगा that is अगर आपका फोन चोरी हो चुका है एंड वो ऑफलाइन हो गया है तो फिर भी इस मैकेनिज्म के थ्रू आपका iPhone आप ढूंढ पाओगे। एंड सेंड लास्ट लोकेशन ये करेगा कि जब भी आपके iPhone की बैटरी क्रिटिकली लो हो जाएगी तो आपका जो भी लास्ट लोकेशन आपका iPhone उसका लोकेशन एप्पल को सेंड कर लेगा ऑटोमेटिकली। नेक्स्ट गलती जो लोग करते हैं that is आपका जो iPhone है वो इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि जीरो डिग्री से थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस के बीच में वो काम करे, इससे कम या ज्यादा आपका एम्बिएंट टेम्परेचर नहीं होना चाहिए। तो कुछ लोग आउटडोर भड़कती धूप में अपने iPhone को यूज करते हैं, जो आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए। 35 डिग्री सेल्सियस के एनवायरनमेंट के ऊपर आपका iPhone कभी जाना ही नहीं चाहिए। नेक्स्ट गलती जो लोग करते हैं that is जब भी कोई नया ऐप डाउनलोड करते हैं अपने फोन में तो जो भी परमिशन वो ऐप पूछता है वो येस करते जाते हैं। तो आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। अगर आपने कर लिया है तो फिर आपको आना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा प्रिवेसी का। प्रिवेसी के अंदर आपको आना है लोकेशन सर्विसेज। अब लोकेशन सर्विसेज में आपको सारे ऐप्स यहाँ पे दिख जा रहे हैं। तो यहाँ पे जिन ऐप्स को आपकी लोकेशन की जरूरत ही नहीं है उसको आपको नेवर कर देना चाहिए। और अगर आप वाइल यूजिंग द ऐप करना भी चाहते हो तो फिर प्रिसाइज लोकेशन को आपको ऑफ करके रखना है। तो हर ऐप को अगर आप लोकेशन सर्विसेज का एक्सेस देते रहोगे तो फिर आपकी बैटरी तो ड्रेन होगी ही होगी, प्लस आपके iPhone का जो सीपीयू वो भी कॉन्स्टेंटली यूज होता रहेगा। एंड प्रिसाइज लोकेशन को अगर आप ऑफ कर लेते हो तो उससे बेनिफिट ये कि अप्रोक्सीमेट लोकेशन आपका जाएगा उस पर्टिकुलर ऐप के पास, एग्जैक्ट लोकेशन वो आपका ढूंढ नहीं पाएगा। अगली गलती जो लोग करते हैं कि यहाँ पे सारे जो बैकग्राउंड ऐप्स है उनको किल कर देते हैं, लेकिन ये आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे बैकग्राउंड में सफारी है, जैसे मैंने इसको ओपन किया तो आप देख सकते हो जो लास्ट मेरा पेज था वो ऑटोमेटिकली ओपन हो चुका है। तो कहने का मतलब इस पर्टिकुलर पेज को वापस ओपन करने के लिए मेरे iPhone को ना बैटरी यूज करनी पड़ी एंड ना ही सीपीयू यूज करना पड़ा। लेकिन अगर मैं इसको क्लोज कर देता हूँ एंड वापस जब मैं सफारी को ओपन करूंगा तो इस पेज को वापस लोड करना पड़ेगा एंड उस प्रोसेस में ज्यादा सीपीयू यूज होगा एंड ज्यादा बैटरी भी यूज होगी। तो हमेशा याद रखना बैकग्राउंड के ऐप्स आपको ऐसे क्लोज नहीं करने, आज भी मैं देखता हूँ काफी सारे लोग ये गलती करते हैं। अब जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, कोई भी नया ऐप जब लोग डाउनलोड करते हैं तो सारे परमिशंस पे अलाउ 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 क्लिक करते जाते हैं, लेकिन वो ये नहीं देखते कि वो ऐप कौन सी परमिशंस आपसे मांग रहा है। एनीवेज, ऐसे में आपको ये करना है कि सबसे पहले आपको आना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आपको आना है प्रिवेसी में। प्रिवेसी में आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा ट्रैकिंग का। यहाँ पे आपको allow apps to request to track को ऑफ कर देना है। तो इसको ऑफ रखने से बेनिफिट ये है कि जब भी कोई ऐप आपको ट्रैक करने की रिक्वेस्ट भेजता है तो ऑटोमेटिकली डिनाई हो जाएगा। अगली गलती जो लोग करते हैं, सफारी में बहुत सारे टैब्स ओपन करके रखते हैं। अब जितने ज्यादा टैब्स ओपन होंगे उतना ज्यादा सीपीयू यूज होगा आपके फोन का। इसलिए अगर आप टैब्स को क्लोज करना भूल जाते हो तो फिर आपको आना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आपको आना है सफारी में। सफारी में यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा क्लोज टैब्स, जो फिलहाल मैंने मैन्युअली करके रखा है। आप वन डे भी कर सकते हो, वन वीक भी कर सकते हो, लेकिन आइडियली इसको वन मंथ करना चाहिए, क्योंकि वन मंथ के बाद अगर आपने वो टैब ओपन रखा है उसका मतलब वो टैब कोई भी काम का नहीं है। अगली चीज जो आपको हमेशा करके रखनी है दैट इज आपको आना है जनरल में। जनरल में आपको आना है बैकग्राउंड ऐप रिफ्रेश, एंड यहाँ पे जिन ऐप्स को अगर आप बैकग्राउंड में रिफ्रेश नहीं करवाना चाहते हो तो वो यहाँ पे आके आपको ऑफ कर देना है। तो ऑफ कर दोगे तो बैकग्राउंड में वो रिफ्रेश नहीं होते रहेंगे एंड आपकी बैटरी एज वेल एज आपका परफॉर्मेंस इंप्रूव करेगा। नेक्स्ट मैं देखता हूँ काफी सारे लोग डैमेज केबल्स भी यूज कर रहे होते हैं, तो केबल के पूरे तिथड़े उड़ गए होते हैं, लेकिन फिर भी अपने iPhone में कनेक्ट करके अपने iPhone को चार्ज कर रहे होते हैं। तो एप्पल भी हमको क्लियरली बोलता है कि अगर आप डैमेज केबल्स यूज करोगे तो उससे आपका iPhone भी डैमेज हो सकता है। नेक्स्ट गलती जो लोग करते हैं कोई भी केबल एंड कोई भी चार्जर से अपना iPhone चार्ज करना शुरू कर देंगे, लेकिन आपको सिर्फ mfi certified cable ही यूज करना है। mfi certified मतलब made for iPhone, and charger भी आपको फेक चार्जर बिल्कुल यूज नहीं करना है। अब mfi cable की बाइंग लिंक्स आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में देके रखूंगा, आप वहां जाके उन केबल्स को परचेज कर सकते हो। नेक्स्ट गलती मैं देखता हूं काफी सारे लोग मेरे को बोलते हैं कि जेल ब्रेक कैसे करें, लेकिन मैं हमेशा रिकमेंड करता हूं आपके iPhone को जेल ब्रेक नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आपने अपने iPhone को जेल ब्रेक किया उसके बाद अगर आपका फोन खराब कहीं हो गया तो एप्पल भी आपको इसमें मदद नहीं करेगा। अब नेक्स्ट मैं जानता हूं जब भी कोई एंड्रॉइड से iPhone पे शिफ्ट होता है तो वो चाहता है कि अलग अलग सोर्सेज से अपने ऐप्स को डाउनलोड करे, लेकिन iPhone में आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। आपको अगर कोई भी ऐप डाउनलोड करना है तो ऐप स्टोर में जाके करना है एंड ऑफकोर्स उसके पहले आपको उस पर्टिकुलर ऐप का रिव्यू भी चेक कर लेना है। अब एक और बेस्ट प्रैक्टिस है जो मैं अपने iPhone में करता हूं, आपको भी मैं रिकमेंड करूंगा, that is once in a while आपके iPhone को आपको रीस्टार्ट कर लेना है। अब मैं वंस इन फिफ्टीन डेज या फिर वंस इन थर्टी डेज भी कर लेता हूं, तो आप once in a month at least आपके iPhone को रीस्टार्ट करिए। तो जैसे आपके iPhone को आप रीस्टार्ट करोगे तो कोई भी क्रैशेस या फिर कोई भी बग्स होंगे वो किल हो सकते हैं। अब जिन लोगों को ये नहीं पता कि आपके iPhone को कैसे रीस्टार्ट करना है तो वॉल्यूम एंड जो पावर बटन है इन दोनों को दबा के रखना है एंड उसके बाद आपको स्लाइड टू पावर ऑफ कर देना है। अब जो लोग एंड्रॉइड से iPhone पे शिफ्ट होते हैं तो एक गलती जरूर करते हैं, दैट इज जैसे वॉल्यूम अप करते हैं तो उनको लगता है कि उनका जो रिंगटोन का वॉल्यूम है वो भी बढ़ गया है, लेकिन जब वॉल्यूम अप एंड डाउन आप करते हो तो ये सिर्फ आपका music and videos that is media का वॉल्यूम इंक्रीज करता है, रिंगटोन का नहीं करता है। तो रिंगटोन का इंक्रीज करने के लिए आपको आना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आपको आना है साउंड्स एंड हैप्टिक्स में। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है रिंगर वॉल्यूम इंक्रीज या डिक्रीज करने के लिए। एंड अगर आप चेंज विद बटन्स को ऑन कर देते हो, उसके बाद अगर आप वॉल्यूम इंक्रीज करते हो तो आप देख सकते हो रिंगर की वॉल्यूम यहाँ पे इंक्रीज हुई है। अब नेक्स्ट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काम है जो आपको कोई भी नहीं बताएगा, लेकिन आपको इसको जरूर कर लेना है। That is आपके एप्पल आईडी के साथ आपका वर्किंग फोन नंबर लिंक कर देना है। तो अगर बाय चांस आप अपना पासवर्ड भूल गए हो या फिर आपकी एप्पल आईडी कोई और iPhone में डालना चाहते हो एंड वैसे में आपके पास और कोई भी एप्पल डिवाइसेस नहीं है जहां पे आपको एक कंफर्मेशन मिले, तो मोबाइल नंबर ऐड करके रखने से आप आसानी से अपने एप्पल आईडी से लॉग इन कर पाओगे। एंड जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपको अपडेटेड मोबाइल नंबर ही डाल के रखना है, क्योंकि अगर आपने कोई पुराना मोबाइल नंबर डाल के रखा होगा एंड फिर अगर आपको आपकी एक्सेस रीगेन करनी है तो पूरा प्रोसेस काफी लंबा है, 25 डेज लग जाते उस एप्पल आईडी को रिकवर करने के लिए। तो एप्पल आईडी के साथ आपका मोबाइल नंबर कैसे लिंक करना है वो पूरा प्रोसेस मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पे क्लिक करना है जो एप्पल की खुद की वेबसाइट है, that is Apple I D dot Apple dot com. उसके बाद आपको वहां पे साइन इन करना है। नेक्स्ट आपको अकाउंट सिक्योरिटी में आना है एंड यहाँ जाके आपको आपका फोन नंबर ऐड कर देना है। अब आखिरी गलती जो लोग करते हो बहुत ही इंपॉर्टेंट है एंड उसके लिए हम आएंगे सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आपको आना है फेस आईडी एंड पासकोड में। यहाँ पे नीचे जब आप आओगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा अलाउ एक्सेस when lock. अब यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं, आप किनको ऑन रखना चाहते हो किनको ऑफ रखना चाहते हो, ये सब्जेक्टिव मैटर है जिसको मैं इस वीडियो में कवर नहीं करूंगा, नहीं तो ये वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। लेकिन अगर आप डिटेल में जानना चाहते हो तो जितने मैक्सिमम कमेंट्स मेरे को मिलेंगे इस टॉपिक पे उसके बेसिस पे मैं अगले वीडियो में इनको भी कवर कर लूंगा। लेकिन फिलहाल बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की, that is USB accessories, जिसको आपको हमेशा ऑफ करके रखना है। अब यूएसबी एक्सेसरीज को ऑफ करने के लिए मैं क्यों बोल रहा हूं आपको, तो अगर आपका iPhone कहीं चोरी हो जाता है तो चोर सबसे पहले ये करेगा, केबल से कनेक्ट करेगा आपके iPhone को एंड उसके कंप्यूटर के थ्रू आपके फोन में एंटर होके सारी डेटा चोरी कर सकता है या फिर आपके iPhone को रीसेट भी कर सकता है। लेकिन अगर आपने यूएसबी एक्सेसरीज वाला जो ऑप्शन है वो ऑफ करके रखा होगा तो सबसे पहले वो पासवर्ड मांगेगा अगर उसको डेटा का एक्सेस चाहिए तो। और अगर पास्ट वन आवर में आपके iPhone को आपने अनलॉक किया है तो फिर आपका iPhone आपको पासवर्ड नहीं मांगेगा। सो बेसिकली आपकी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के लिए ये ऑप्शन आपको सबसे पहले आके ऑफ कर देना है। तो इनमें से अगर आप एक भी गलती कर रहे थे या फिर सारी गलतियां कर रहे थे या फिर कुछ ही गलतियां कर रहे थे, कमेंट करके मुझे जरूर बताना। लेकिन उसके पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करिए। देखते रहिए ologyntech in hindi और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।